हेलो दोस्तों, हमारे चैनल सभी को स्वागत है। तो चलिए आज बना लेते हैं वेज masalabhejpulao। तो देर किस बात का स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर हमने सारे सब्जी लिया है, आलू ले लिया है, गाजर लिया है, मटर लिया है, गोभी लिया है और सोयाबीन लिया है। सोयाबीन को गर्म पानी पहले से डाल के छोड़ दिया था तो ये कितना अच्छे से फूल गया है। फिर हमने चावल को भी धो के अच्छे से रख लिया, इसमें पानी डाल के छोड़ दिया। यहाँ पर हमने ले लिया है कुकर, कुकर में डाल दिया है सरसों के तेल। तेल गर्म हो गया है तो इसमें हम डाल देंगे सारे सोयाबीन को पानी निचोड़ के डाल दिया है ताकि ये सोयाबीन अच्छे से फ्राई हो जाए। तो इसको हमें पहले फ्राई कर लेना है। अगर आप नहीं फ्राई करना चाहते हैं तो मत करिएगा, ऐसे भी डाल सकते हैं। तो ये हमारा सोयाबीन फ्राई हो गया है, इसको हम निकाल लेते हैं। सोयाबीन फ्राई करने से क्या होता है, पुलाव के टेस्ट बहुत ही अच्छा आ जाता है। तो उसी कुकर में फिर हम डाल दिया है सरसों के तेल। अब तेल को एक गर्म कर लेंगे। तो ये तेल गर्म हो गया है तो इसमें हम डाल देते हैं एक दालचीनी। अगर आप नहीं डालना चाहते हैं तो मत डालिएगा। फिर डाल दिया है हम बड़े इलायची, दो लौंग। फिर इसमें हम डाल देंगे जीरा। ये सब पक गया है तो इसमें हम डाल दिए हैं एक हरी मिर्च काट के। इसको हमें अच्छे से फ्राई कर लेना है। तो ये फ्राई हो गया है, इसी में हम डाल देते हैं कटे हुए प्याज। प्याज को बस हमें एक मिनट के लिए पका लेना है। तो ये एक मिनट हमारा प्याज हो गया है। तो इसमें हम डाल देते हैं गोभी। हम गोभी इसके साथ इसीलिए डाले हैं ताकि प्याज जल्दी पक जाता है, गोभी के पकने में टाइम लगता है, तो इसी के लिए हम डाल दिए हैं। फिर साथ ही हम डाल देंगे गाजर, इसको भी अच्छे से हमें फ्राई कर लेना है। फिर इसके साथ ही हम डाल देंगे आलू। इससे क्या होगा, सारे सब्जी अच्छे से फ्राई हो जाएगा। तो हमने आलू को भी डाल दिए हैं। अब इसको भी हमें फ्राई कर लेना है अच्छे से। तो ये सारे चीज़ को मिक्स करके हम पहले फ्राई कर लेंगे। तो ये फ्राई हो गया है। तो इसमें हम डाल देते हैं अदरक लहसुन के पेस्ट। अदरक लहसुन के पेस्ट इसलिए अभी डाला है, इसका भी कच्चापन हट जाएगा। फिर साथ ही हम डाल देंगे टमाटर। टमाटर के साथ ही हम डाल देते हैं नमक। इससे क्या होगा, टमाटर अच्छे से पानी छोड़ देगा। फिर साथ ही हम डाल देंगे हल्दी पाउडर। इन सारे को अच्छे से पहले मिक्स कर लेना है। तो ये सारे हमारे अच्छे से मिक्स हो गया है। तो इसके साथ ही हम अब डाल देते हैं सारा मसाला। तो इसमें हम डाल दिया है जीरा पाउडर। फिर इसमें हम डाल देंगे धनिया पाउडर, लाल मिर्च पाउडर। इन सारे को अच्छे से पहले मिक्स कर लेना है। सारे मसाला डाल के इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है। इसके साथ ही अब हम डाल देते हैं सोयाबीन, जो हम सोयाबीन फ्राई करके रख दिया था, तो उसको भी इसी में डाल देंगे। फिर हम साथ ही डाल देते हैं मटर। अब इन सारे को अच्छे से हमें फ्राई कर लेना है। सारे मसाला के फ्लेवर इसमें आ जाएगा सारे सब्जी में, तो इसलिए हमें सारे को अच्छे से फ्राई कर लेना है। तो ये सारे फ्राई हो गया है। फिर इसमें हम डाल देते हैं चावल। चावल को भी इसमें डाल के अच्छे से हमें मिक्स कर लेना है ताकि ये सारे सब्जी और मसाला के इसमें अच्छा सा फ्लेवर आ जाए। तो ये भी अच्छे से हमने मिक्स कर लिया है। तो इसमें हम डाल देते हैं भर के दो गिलास पानी।
तो इसलिए हम पानी दो गिलास भर के डाला है। सोयाबीन ज़्यादा पानी सोखता है तो इसलिए हम दो गिलास पानी डाला है। फिर इसके साथ ही हम अब डाल देते हैं गरम मसाला एक चम्मच। तो यहाँ पर हमने एक चम्मच गरम मसाला डाल दिया है। फिर हम ये देसी घी डाल दिया है। फिर इसके बाद इसमें हम डाल देंगे कटे हुए धनिया पत्ता। फिर इसको हमें ढक्कन कर देना है बंद। फिर दो सीटी आने तक वेट करना है। तो ये दो सीटी आ गया है। अब ये देखिए हम खोल के दिखाते हैं। तो ये देखिए कितना अच्छा सा वेज masalabhejpulao बनके तैयार है। तो इसको हम परोस लेते हैं प्लेट में। तो ये चलिए हम दिखाते हैं प्लेट में परोस के। तो यहाँ पर हमने प्लेट ले लिया है, इसमें हम परोस लेते हैं। तो ये सारे, तो ये देखिए कितना अच्छा सा कलरफुल लग रहा है दिखने में और कितना अच्छा बन के तैयार है। अगर हमारा वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करिएगा, कमेंट करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा। तब तक के लिए बाय।